स्थिर विनिमय दर के बारे में हमने जाना कि किस प्रकार इन विनिमय दरों को स्थिर रखा जाता है। संभवतः प्रयास किया जाता है कि इनमें लोचशीलता ना हो, फ्लेक्सिबिलिटी ना हो या बहुत कम हो। जल्दी जल्दी परिवर्तन का इस पर किस तरह से प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है, ये सारी बातें हमने देखी। इसका लाभ क्या होता है अर्थव्यवस्था में, हमने जाना कि अगर विनिमय दर स्थिर है तो अर्थव्यवस्था के पक्ष में क्या प्रतिकूल प्रभाव डालता है, कौन-कौन से लाभ हो सकते हैं। लेकिन इसका एक दूसरा पहलू भी है जिसके बारे में हम ये कह सकते हैं कि अगर स्थिर विनिमय दर को अपनाया जाता है तो इसके कौन-कौन से प्रतिकूल या विपरीत प्रभाव अर्थव्यवस्था पर पड़ेंगे। आइए इस पर एक नज़र डालें। सबसे पहली बात तो यहाँ पर ये देखनी होगी कि अगर स्थिर विनिमय प्रणाली को हम अपनाते हैं तो हमको मुद्रा के जो कोष की जिनकी हम बात कर रहे थे उनको पर्याप्त मात्रा में अपने पास संचित करके रखना होगा, ताकि किसी भी तरह के भुगतान असंतुलन की स्थिति से बचा जा सके और जैसे ही ज़रूरत पड़े तुरंत के तुरंत उस विदेशी मुद्रा भंडार कोष को इस्तेमाल करके जो मुद्रा दरों में विनिमय में परिवर्तन की जो स्थिति उत्पन्न हुई है उसको वहीं पर रोक दिया जाए, स्टॉप कर दिया जाए। तो ये एक बात हम कह सकते हैं कि एक प्रतिकूल प्रभाव डालती है। ज़रूरी नहीं है कि हर समय विदेशी मुद्रा भंडार बहुत अच्छी कंडीशन में हो, भरा हुआ हो। दूसरा एक विपक्ष यहाँ पर हम इसका ये कह सकते हैं कि स्थिर विनिमय दर सदैव स्थिर रहे ये भी संभव नहीं है। हालांकि हमने मान लिया कि कुछ नीतियों के आधार पर इनको स्थिर रखा जाता है, रखना भी चाहिए, इसके बहुत सारे लाभ भी हमने देखे, लेकिन फिर भी अर्थव्यवस्था में हमने देखा कि मांग और पूर्ति की शक्तियाँ सबसे ज़्यादा प्रभावशाली होती हैं। तो यही वो शक्तियां हैं जिनके कारण विनिमय दर को स्थिर रखने के सारे प्रयास कर लेने के बावजूद भी इनमें उच्चावचन यानी कि उतार चढ़ाव बना रहता है। तो एक तरह से हम कह सकते हैं कि हम जिस स्थिर विनिमय दर की बात कर, कर रहे हैं, क्या वो व्यवहारिक हो सकता है या केवल सैद्धांतिक है? हालांकि स्थिर विनिमय दर को अपनाने के पूरे प्रयास किए जाते हैं, लेकिन फिर भी बाजार की शक्तियों के हावी होने के कारण इनमें थोड़ा बहुत परिवर्तन हमेशा बना रहता है। तीसरी एक महत्वपूर्ण बात हम इसके बारे में यह कह सकते हैं कि कई बार स्थिर विनिमय दर को बनाए रखने के लिए बहुत सारे उद्देश्यों की बलि देनी पड़ती है। जैसे कि स्थिर विनिमय दर की स्थिति को प्राप्त करने के लिए कई बार पूर्ण रोजगार की स्थिति को समाप्त करना होता है।
वस्तुओं के उत्पादन, उनके मांग और पूर्ति में एक समतुल्य स्थिति को स्थापित करने के लिए, समतुल्यता लाने के लिए कई बार पूर्ण रोजगार की स्थिति को समाप्त किया जाता है। साथ ही साथ एक दूसरा महत्वपूर्ण उद्देश्य जिसके अंतर्गत हम वस्तु की कीमतों को घटाकर प्रयास करते हैं कि वो देश के सारे लोगों के, हर वर्ग के लोगों को वो सुलभ हो जाए, पहुँच पाए। लेकिन कई बार स्थिर विनिमय दर के प्रचलन के कारण हमको वस्तु की कीमतें बढ़ानी पड़ जाती है, जो कि हम ये कह सकते हैं कि प्रतिकूल प्रभाव डालती हैं अर्थव्यवस्था पर। एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पर हम देखते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष प्रणाली के अंतर्गत जब स्थिर विनिमय दर अपनाया जाता है तो यहाँ बहुत सी कठिनाइयाँ आती हैं। लाभ के बारे में तो हमने देखा कि बहुत सारे लाभ होते हैं, अपनाना चाहिए स्थिर विनिमय दर प्रणाली को, लेकिन उसके प्रभाव क्या पड़ते हैं ये भी हमने जाने। लेकिन जब हम इस प्रणाली को अपनाते हैं तो कौन-कौन सी समस्याएं हमको देखने को मिलती हैं। एक तो सबसे बड़ी समस्या ये आती है कि करेंसी के विनिमय दर में कब परिवर्तन किया जाए। हमने देखा कि जिन विनिमय दरों की हम बात करते हैं उनमें स्थिरता होने के बावजूद भी हल्के फुल्के उच्चावचन होते हैं, उनमें परिवर्तन करना पड़ता है। तो बाजार की वो कौन सी मौद्रिक दशाएं हो, देश की वो कौन सी स्थिति हो, या अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को अगर हम देखें तो वो किस स्टेज पर हो, कहाँ पर इनके मूल्यों में परिवर्तन लाए, ये तय कर पाना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। दूसरी एक समस्या इसमें ये भी आती है कि अवमूल्यन की स्थिति अगर आती है तो उसके स्वीकार्यता का आधार क्या होगा, या दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि लिमिटेशंस क्या होंगी, किस हद तक हम अवमूल्यन यानी कि मुद्रा के मूल्य के गिरने की स्थिति को स्वीकार कर पाएंगे, कि हमको एक तरफ भुगतान संतुलन को भी बना के रखना है, विनिमय दरें जो है उनको भी स्थिर रखना है, तो कैसे इस कंडीशन को हम ला पाएँ कि सारी चीज़ें संतुलित रहें। एक महत्वपूर्ण समस्या यहाँ पे ये भी देखने को मिलती है कि अगर भुगतान संतुलन को स्थापित करना है तो क्या केवल लाभ ही होगा इससे, जैसे कि हमने देखा कि बहुत से उद्देश्यों की बलि देनी पड़ती है, लेकिन इस स्थिति को प्राप्त करने के लिए भुगतान संतुलन भी बनाए रखना है। तो इन दोनों ही परिस्थितियों में हम यहाँ पे देखते हैं कि अगर भुगतान संतुलन की स्थिति को प्राप्त करना जरूरी हो जाता है तो कहीं ना कहीं फिर हमको अवमूल्यन की स्थिति को भी स्वीकार करना पड़ता है। तो बात करते हैं अगर हम अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष प्रणाली में स्थिर विनिमय दर को अपनाने की, तो अपनाने से पहले ही हमारे पास बहुत सारी समस्याएं हमारे सामने आकर खड़ी हो जाती हैं। इसके विपक्ष में हम एक तर्क ये भी कह सकते हैं कि अगर इस प्रणाली को हम अपनाते हैं तो कई बार ऐसा होता है कि संसाधनों का कुविभाजन करना पड़ता है। हमने देखा था कि उत्पत्ति के बहुत सारे साधन हैं, किस प्रकार से वो काम करते हैं और कैसे कैसे उनके जो प्रतिफल होते हैं उनका हम विभाजन करते हैं, उनके द्वारा किए गए कार्य के आधार पर या उत्पादन की पूरी प्रक्रिया में उनकी उपयोगिता के आधार पर। लेकिन कई बार भुगतान संतुलन की स्थिति को प्राप्त करने के लिए या फिर स्थिर विनिमय दर को बनाए रखने के लिए इन्हीं संसाधनों का जो विभाजन किया जाता है वो गलत हो सकता है। तो इस स्थिति से कैसे बचा जाए? एक बात ये भी देखने को मिलती है कि स्थिर विनिमय दर प्रणाली को अगर लागू करते हैं तो कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार को भी बढ़ावा मिलता है। जहां पर बहुत अधिक नियंत्रण, बहुत ज़्यादा बाउंडेशन अगर हम कहीं पे भी लगा देते हैं तो लोग कहीं ना कहीं उन नियंत्रक परिस्थितियों को अपने पक्ष में लेने के लिए भ्रष्टाचार को फिर बढ़ावा देते हैं। तो एक तरफ तो काफ़ी अच्छी मानी जा सकती है संपूर्ण अर्थव्यवस्था की हम बात करें या अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की, दोनों ही परिस्थितियों में स्थिर विनिमय प्रणाली को अपनाया जाना जरूरी है, लेकिन कहीं ना कहीं इसके दुष्प्रभाव से भी बचना है। अब हम बात करें स्थिर विनिमय प्रणाली के ठीक विपरीत यानी कि लोचशील विनिमय प्रणाली। हमने देखा कि स्थिर विनिमय प्रणाली के अंतर्गत विनिमय की जो दरें होती हैं वो स्थिर आ, मान ली जाती है, स्थिर रखी जाती हैं या उनके स्थिर बने रहने का प्रयास लगातार किया जाता रहता है। दूसरा पक्ष हम जब देखते हैं लोचशील विनिमय प्रणाली, तो ये पूरी की पूरी प्रणाली बाजार की दो महत्वपूर्ण शक्ति मांग और पूर्ति पर निर्भर करता है। पिछले कई अध्यायों में देखा हमने कि मांग और पूर्ति की ये जो शक्तियां होती हैं ये किसी भी बाजार में इतनी प्रबल होती हैं कि बहुत आसानी से ये किसी वस्तु के मूल्य को परिवर्तित कर देती हैं। बिल्कुल वैसी ही कंडीशन यहाँ पर मुद्रा के बारे में भी बनती है। यहाँ पर हम देखते हैं कि जिस मुद्रा की मांग बहुत अधिक होती है उसकी कीमत भी अधिक होती है, लेकिन जिस मुद्रा की आ, मांग कम हो जाती है उसकी कीमतें भी घटने लगती हैं। दूसरी तरह से हम इसको समझा सकते हैं कि अगर पूर्ति के अकॉर्डिंग हम इसकी कीमत को निर्धारित करें तो हम ये देखते हैं कि जिस मुद्रा की पूर्ति बहुत अधिक हो जाती है उसकी कीमतें लगातार घटने लगती हैं और जिस मुद्रा की पूर्ति बहुत कम हो जाती है उसकी कीमतें लगातार बढ़ती जाती हैं।
तो कुल मिलाकर हमने यहाँ पर लोचशील विनिमय दर में देखा कि जो मुद्रा का मूल्य है वो सदैव स्थिर नहीं रहता, लगातार उसमें फ्लेक्सिबिलिटी बनी रहती है, लोचशीलता बनी रहती है और वो परिवर्तित होती रहती है। अब आइए देखें कि ये जो स्थिति है एक मुद्रा के विनिमय दर की, वो किस हद तक सही है और क्यों वो गलत है। यानी कि यहाँ हम देखेंगे कि लोचशील विनिमय दर प्रणाली के पक्ष में कौन-कौन से तर्क दिए जा सकते हैं और विपक्ष में कौन-कौन से तर्क दिए जा सकते हैं। तो बात करें अगर हम लोचशील विनिमय प्रणाली के पक्ष में, तो यहाँ सबसे पहले हम देखते हैं कि लोचशील विनिमय प्रणाली जो है वो एक सरल कार्य प्रणाली है। हमने देखा कि जब हम स्थिर विनिमय दर की बात करते हैं तो वहाँ पर निर्णय लेना बहुत कठिन हो जाता है कि कब मुद्रा का नया मूल्य निर्धारित करें, किस हद तक उसको स्थिर रखें, कैसे उसमें स्थायित्व बनाया जाए, कैसे परिवर्तन को रोका जाए। लेकिन जब हम बात करते हैं लोचशील विनिमय प्रणाली की, तो इसमें हम देखते हैं कि मुद्रा का जो मूल्य होता है वो बहुत आसानी से घटता बढ़ता है। क्यों घटता बढ़ता है? क्योंकि बाजार की मांग और पूर्ति से संबंधित जो शक्तियां होती हैं वो उसको पूरी तरीके से प्रभावित करती रहती हैं। तो कुल मिलाकर हम ये कह सकते हैं कि इसमें जो उच्चावचन होते हैं, जो परिवर्तन होते हैं, ये बहुत ही आसान होते हैं या स्वतंत्र रूप से इनमें परिवर्तन संभव हो पाता है। एक महत्वपूर्ण बात हम इस संबंध में ये भी कह सकते हैं कि ये किसी देश की करेंसी की सीमितता या फिर हम कहें कि अतिरेक, दोनों की समस्या को समाप्त कर देती है। कम है करेंसी या बहुत एक्सेस हो गई है, ये जो एक समस्या हमने स्थिर विनिमय दर के अंतर्गत देखी, वो समस्या यहाँ पर नहीं रह पाती है। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि ये जो प्रणाली है लोचशील विनिमय प्रणाली, ये स्वतः ही जो भुगतान संतुलन की स्थिति है उसको स्थापित कर देती है, क्योंकि जैसे जैसे बाजार परिवर्तित होता है, फ्लैक्चुएट होता है, वैसे वैसे ये स्थितियाँ भी परिवर्तित होती है और अपने आप भुगतान संतुलन की स्थिति को निर्मित करती है। दूसरी बात अगर हम इसके पक्ष में करें तो हम देखते हैं कि इसके अंतर्गत जिन आर्थिक नीतियों को हम फॉलो करते हैं उनमें स्वायत्तता बनी रहती है। ऐसे भी हम देखते हैं कि आधुनिक सरकारें जो हैं वो मौद्रिक नीति या राजकोषीय नीति या ऐसे बहुत सारी आर्थिक नीतियों के बारे में हमने अब तक जाना है कि इनके निर्धारण के लिए वो पूरी तरीके से स्वतंत्र होती हैं।
देश काल परिस्थिति के अनुसार इनमें परिवर्तन, इनका निर्धारण बहुत आसानी से कर सकती हैं। तो आर्थिक स्वायत्तता की अगर हम बात करें तो इसके द्वारा हम एक तो भुगतान संतुलन के आ, का जो अतिरेक या फिर कमी का जो बैलेंस है उसको हम बराबर कर सकते हैं। और दूसरी महत्वपूर्ण बात हम इसमें ये देखते हैं कि इससे भुगतान शेष असंतुलन को समाप्त करने और पूर्ण रोजगार या फिर हम जिसके बारे में हमने अभी बात की कि कई बार पूर्ण रोजगार या फिर आर्थिक उद्देश्य जो होते हैं उनको बलि चढ़ाकर हम स्थिर विनिमय दर को लाने का प्रयास करते हैं, तो कम से कम ये जो समस्या होती है लोचशील विनिमय प्रणाली में समाप्त हो जाती है या उत्पन्न नहीं होती है। दूसरा एक पक्ष ये कि बाह्य संतुलन को भी ये नियंत्रित रखती है। जहां एक और हमने देखा कि भुगतान संतुलन की जो स्थिति है वो स्वतः नियंत्रित हो जाती है, वहीं दूसरी ओर मांग और पूर्ति के प्रतिकूल प्रभाव के कारण यहाँ पर जो बाह्य संतुलन की स्थिति है उसको भी नियंत्रित किया जा सकता है। एक महत्वपूर्ण बात इसके पक्ष में ये भी देखी जा सकती है कि इसके दशा में विदेशी मुद्रा कोषों की जरूरत नहीं पड़ती, जबकि स्थिर विनिमय प्रणाली के अंतर्गत हमने देखा कि किसी भी दशा में विनिमय की दरों में स्थायित्व रखने के लिए, स्थिर रखने के लिए हमेशा पर्याप्त मुद्रा भंडार की जरूरत होती है, यानी रखना ही चाहिए, तभी हम स्थिर विनिमय प्रणाली को अपना पाएंगे। लेकिन इस तरह से कोई परेशानी या इस तरह की कोई बाउंडेशन लोचशील विनिमय प्रणाली के अंतर्गत नहीं होती, क्योंकि वो तो उच्चावचन उसमें संभव है, वो लगातार परिवर्तन होगा ही होगा। जैसे ही बाजार में मांग और पूर्ति की जो शक्तियां हैं वो परिवर्तित होंगी, उसके अकॉर्डिंग मुद्रा का जो मूल्य है उसमें परिवर्तन ऑटोमेटिक होगा ही। तो यहाँ पर मुद्रा भंडार को बनाए रखना या पर्याप्त रखना ही है, इस तरह से कोई बहुत ज़रूरी आवश्यकता यहाँ पर नहीं पड़ती है। दूसरी एक महत्वपूर्ण बात हम देखते हैं कि विनिमय नियंत्रणों पर यहाँ पर विनिमय नियंत्रणों की कोई ज़रूरत नहीं होती। जब हम बात स्थिर विनिमय दर की करते हैं तो उसमें स्थायित्व बनाए रखने के लिए कई बार विनिमय दरों को नियंत्रित करना पड़ता है, जिसमें हमने देखा कि बहुत सारे उद्देश्यों की हमको बलि चढ़ानी पड़ती है, सीमित रखना पड़ता है। चाह कर भी हम आर्थिक विकास के क्षेत्र में बहुत सारे काम नहीं कर पाते, सिर्फ इसलिए ताकि विनिमय दरों में बहुत अधिक उच्चावचन ना हो। लेकिन जब हम लोचशील प्रणाली को अपनाते हैं तो इस तरह से कोई भी बाध्यता हमारे लिए समाप्त हो जाती है। एक महत्वपूर्ण बात ये भी देखने को मिलती है कि इसके अंतर्गत भुगतान शेष में संतुलन बना रहता है, जैसे कि हमने पहले भी देखा, क्योंकि बाजार की शक्तियों के साथ-साथ मुद्रा की दर में परिवर्तन होता रहता है। और ये एक ऐसी कंडीशन है जिसमें जो लोचशील विनिमय दर है उसमें अंतर्राष्ट्रीय हित, राष्ट्रीय आय, मूल्य स्तर, इन सब की अपेक्षा नहीं करनी पड़ती। और यहाँ हम देखते हैं कि अपने आप ये जो राष्ट्रीय आय की बात करें हम, चाहे अंतर्राष्ट्रीय विनिमय दर की हम बात करें या मूल्य स्तर की हम बात करें, ये अपने आप ही संतुलित बनी रहती हैं। यही हम देखते हैं कि स्वतंत्र आर्थिक नीति भी हम इसके अंतर्गत अपना सकते हैं। जैसे कि हमने देखा कि जो आधुनिक जो सरकारें हैं वो स्वतंत्र होती हैं किसी भी तरीके से राजकोषीय नीति, मौद्रिक नीति या अन्य कई तरह की आर्थिक नीतियों के लिए। तो जब उनके पास अधिकार है, उनके स्वतंत्रता है इनको अपनाने की, तो फिर इस लोचशीलता को क्यों ना अपनाया जाए, फ्लेक्सिबिलिटी को क्यों ना अपनाया जाए, ये भी एक महत्वपूर्ण तथ्य है। तो हमने देखा कि अगर हम लोचशील विनिमय प्रणाली को अपनाते हैं तो कौन-कौन से लाभ मिलते हैं, या कि हम कह सकते हैं कि क्यों अपनाया जाए, क्यों अपना लिया जाना जरूरी है। लेकिन अगर हम इसके विपक्ष में देखें तो हमको बहुत सारी हानियां भी दिखाई देती है। लोचशील विनिमय प्रणाली में बहुत सारे कमियां दिखाई देती हैं। आइए इनकी कमियों पर एक नज़र डालें। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि यहाँ पर संसाधनों के गलत आवंटन की समस्या बनी रहती है, क्योंकि बात कर रहे हैं यहाँ पर हम बाजार की, और जहाँ बाजार की बात आती है वहाँ पर मांग और पूर्ति की शक्तियों से ही ये प्रभावित होता है, ये हमने पहले भी जाना। तो इस कंडीशन में हम देखते हैं कि बाजार में समुचित विनिमय दर स्थापित करने में कई बार जब असमर्थ हो जाते हैं तो वहाँ पर एक हानि की संभावना या कुछ गलत कार्य हो जाने की संभावना बनी रहती है। इसके अंतर्गत हम मानते हैं कि हो सकता है ऐसी परिस्थिति से निपटने के लिए उत्पत्ति के जो संसाधन है, साधन है, उनमें जो आवंटन किया जाना है वहाँ पर कोई त्रुटि हो जाए। इसी में हम अंतर्राष्ट्रीय व्यापार और पूंजी प्रवाह के दर पर विपरीत प्रभाव भी देखते हैं, क्योंकि सारे के सारे जो फ्लक्चुएशंस होते हैं वो केवल मांग और पूर्ति यानी कि बाजार की शक्तियों पर आधारित होते हैं। लेकिन जब हम अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की बात करते हैं, बड़े स्तर पर हम जाते हैं, पूंजी प्रवाह की हम बात करते हैं, तो वहाँ पर ये जो स्थितियाँ होती है वो थोड़ी सी विपरीत हो जाती हैं। अब फ्लेक्सिबिलिटी इसमें इतनी ज़्यादा होती है कि ये लोचशीलता ही कई बार सट्टे की प्रवृत्ति को जन्म देती है। जैसे कि हमने पहले भी देखा, पिछले अध्याय में भी देखा भुगतान संतुलन में कि परिवर्तनशीलता एक ऐसी कंडीशन, एक ऐसा कारण बनती है कि लोग अनुमान लगाना प्रारंभ कर देते हैं और उसी अनुमान का जब गलत प्रयोग किया जाता है तो वो सट्टे का रूप ले लेता है। स्थिर विनिमय दर की अगर हम बात करते हैं तो वहाँ पर किसी प्रकार के इस तरह के सट्टे के उपयोग की संभावना तो नहीं बनती, लेकिन जब लोचशील विनिमय दर की बात करते हैं तो सट्टे की संभावना बनती है। अब यहाँ पर उपयोग किस तरह से किया जाता है, कैसे उससे लाभ कमाया जाता है, इस संबंध में अगर हम जानें तो एक सट्टे के आधार पर, एक अनुमान के आधार पर ये देख लिया जाता है कि किस मुद्रा का जो मूल्य है वो बढ़ने वाला है, तो उस मुद्रा को ज़्यादा से ज़्यादा लेकर उस मुद्रा को ज़्यादा से ज़्यादा खरीद कर रखा जा सकता है, या फिर एक अनुमान लगाया जा सकता है कि किस मुद्रा के मूल्य में कमी होने वाली है तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा बेचा जा सकता है। तो इस तरह से प्रॉफिट या लॉस की जो संभावना है उसके कारण सट्टे की जो स्थिति है एक तो वो बनी रहती है। एक इसके विपक्ष में हम बात ये भी कह सकते हैं कि स्फीति को भी बढ़ावा मिलता है। कई बार लगातार उच्चावचन फ्लेक्सिबिलिटी के कारण बाजार में वस्तु की कीमतें बढ़ती घटती हैं बहुत स्पीड में, जैसे कि हमने देखा कि मांग और पूर्ति को हम कंपेयर करते हैं तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जब हम मांग और पूर्ति को कंपेयर करते हैं तो जिस वस्तु की मांग बहुत अधिक होती है उसकी पूर्ति धीरे-धीरे घटने लगती है और फिर एक ऐसी स्थिति बनती है कि उसकी कीमतें बढ़ने लगती हैं। ठीक ऐसी ही कंडीशन वस्तु की जगह मुद्रा पर भी लागू होती है। इसके विपरीत स्थिति आती है जब किसी वस्तु की मांग घटती जाती है। ऐसी कंडीशन में मार्केट में उसकी पूर्ति बढ़ने लगती है और फिर एक ऐसी दशा उत्पन्न होती है कि उस वस्तु की कीमतें घट जाती है या गिरने लगती हैं। तो बिल्कुल ऐसा ही प्रभाव वस्तु की जगह मुद्रा पर भी पड़ता है। तो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि यहाँ से स्फीति को बढ़ावा मिलना प्रारंभ हो जाता है। अगली एक महत्वपूर्ण बात हम यहाँ पर देखते हैं कि भुगतान संतुलन शेष पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। हालाँकि हमने देखा कि भुगतान संतुलन जो है वो लोचशीलता के कंडीशन में ऑटोमेटिक ही बना रहता है, क्योंकि आ, मांग और पूर्ति के आधार पर यहाँ मुद्रा के मूल्य का निर्धारण हो रहा है। लेकिन कई बार ऐसी दशाएँ भी निर्मित होती हैं, हम देखते हैं कि बाजार कई बार बहुत जल्दी जल्दी फ्लैक्चुएट होता है, बहुत जल्दी जल्दी बढ़ता है। इनमें हम देखते हैं कि बाजार की कुछ अलग-अलग दशाएँ होती हैं जिन्हें हम आंतरिक दशाएँ और बाह्य दशाएँ के आधार पर जिनका अध्ययन करते हैं। तो बहुत सारी ऐसी दशाएँ बनती हैं जिसमें अंतर्राष्ट्रीय व्यापार जो है वो सीधा-सीधा प्रभावित होता है और ऐसी कंडीशन में फिर यहाँ पे हम देखते हैं कि भुगतान संतुलन शेष पे भी उसका प्रतिकूल या विपरीत प्रभाव पड़ सकता है या पड़ने की संभावना बनी रहती है। इसी तरह हम एक महत्वपूर्ण बात देखते हैं कि यहाँ पर जब ऐसी कोई विपरीत परिस्थिति निर्मित हो जाती है तो भुगतान संतुलन शेष को वापस बना पाना या समतल समतुल्य रख पाना बहुत मुश्किल हो जाता है।
क्यों? क्योंकि हमने स्थिर विनिमय दर के अंतर्गत तो देखा कि सारी चीज़ें स्थिर रहती हैं और स्थिर बनाए रखने के लिए हम पर्याप्त मात्रा में विदेशी मुद्रा भंडार अपने पास रखे रहते हैं। लेकिन यहाँ तो हमने देखा कि हमको ज़रूरत नहीं है, लोचशीलता है, फ्लेक्सिबिलिटी है, उतार चढ़ाव होगा ही। अब ऐसी कंडीशन में अगर भुगतान असंतुलन की कोई समस्या अचानक से आ जाती है तो फिर उसको बनाना या संभालना या हम कहें कि नियंत्रित करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो ये तो हमने देखा कि बहुत सारी अलग-अलग कंडीशन निर्मित हो सकते हैं। साथ ही एक महत्वपूर्ण तथ्य ये कि विकासशील देशों के लिए ये जो अवमूल्यन की जो स्थिति होती है वो थोड़ी सी क्रिटिकल, थोड़ी सी कठिनाई भरी होती है, क्योंकि ऐसे देश में जो विकासशील होते हैं उनकी मजबूरी होती है कि उनको आयात बहुत ज़्यादा करना पड़ता है, उपयोग की जा रही वस्तुओं का भी, टेक्निक का भी, मशीनों का भी। अब ऐसी कंडीशन में इनका जो भुगतान संतुलन शेष रहता है उस पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ने लगता है। ज़रूरी नहीं कि उसके पास उतनी ही वस्तुएं निर्यात करने के लिए भी हों, क्योंकि वो विकासशील है तो उसको आयात की तो ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी। अब संतुलन बनाए रखने के लिए उसको निर्यात भी करना चाहिए या करना ज़रूरी होता है, लेकिन नहीं है अगर उसके पास इस तरह की वस्तुएं जिनको वो निर्यात भी कर सके और आयात निर्यात के बैलेंस को बराबर रख सके, तो यहाँ पर फिर उसको भुगतान संतुलन की कठिनाई का सामना करना पड़ सकता है। लोचशील विनिमय दरों के पक्ष और विपक्ष को हमने देखा और इसके अंतर्गत हमने जाना कि किन किन दशाओं में लोचशील विनिमय प्रणाली को अपना लेना चाहिए और कौन सी कंडीशंस बनती हैं जब लोचशील विनिमय प्रणाली की जगह स्थिर विनिमय प्रणाली ज़्यादा उपयुक्त होती है।